नमस्कार, आप देख रहे हैं Arth Parkash TV और मैं हूं आपके साथ राहुल तिवारी। मोदी जी का 70वां जन्मदिन पूरे देश भर में हर्षोल्लास से मनाया जा रहा है। वहीं चंडीगढ़ bjp के जो कार्यकर्ता हैं वो भी कहीं पीछे ना रह जाएं इस कदम में, तो आज वो बहुत सी चीज़ें कर रहे हैं। इसी को लेके हमारे साथ आज यहाँ के bjp के प्रदेश अध्यक्ष अरुण सूद जी हैं। आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि क्या नया कर रहे हैं इस बार और किस तरह से आप मोदी जी के जन्मदिन को मना रहे हैं।
ऐसा जी, सबसे पहले तो मैं संपूर्ण देशवासियों को, सारे विश्व में रहने वाले हिंदुस्तानियों को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि आज मोदी जी का 70वां जन्मदिवस है और हम सब लोग प्रभु के चरणों में उनकी दीर्घायु के लिए कामना कर रहे हैं, अर्चना कर रहे हैं। और जिस प्रकार से आज उनका 70वां जन्मदिवस है, तो भारतीय जनता पार्टी एक ही दिन कोई केक काट कर इस तरीके से एक सेरेमोनियल बर्थडे नहीं मना रही। जिस प्रकार से मोदी जी का व्यक्तित्व है, वो जन जन के नेता हैं और उन्होंने देश में आम जनमानस के लिए काम किया है और सेवा के काम किए हैं, अंत्योदय के काम किए हैं, हर व्यक्ति के उत्थान के काम किए हैं। तो भारतीय जनता पार्टी ने भी सोचा कि उनके जन्म दिवस पर हम 14 सितंबर से लेकर 20 सितंबर तक जो है वो सेवा सप्ताह के रूप में मनाएंगे। और ऐसे विभिन्न विभिन्न जो है सेवा के काम हमने लिए हैं, जिसमें हम 14 तारीख से शुरू होकर 20 सितंबर तक जो है 70 स्थानों पर, पब्लिक प्लेसेस पर, चाहे वो डिस्पेंसरीज हैं, पार्क हैं, गलियां हैं, सड़कें हैं, हमने स्वच्छता के अभियान चलाए हैं। और जो है सिंगल यूज़ प्लास्टिक को मुक्ति हो, जो मोदी जी का सपना है भारत से, उसके लिए संकल्प हम ले रहे हैं। दूसरा, हमने ऐसे चाहे चंडीगढ़ के कुष्ठ आश्रम हैं, अनाथालय हैं, वृद्ध आश्रम हैं, दिव्यांगों के इंस्टीट्यूशंस हैं, पिंगलवाड़ा है, हॉस्पिटल्स हैं, डिस्पेंसरीज हैं, झुग्गी झोंपड़ी हैं, मदरसे हैं, इन सब में 70 ऐसे जगहों पर हमने जो है फल वितरण का कार्यक्रम किया है। इसी प्रकार से हर बूथ पे 70 पौधारोपण का कार्यक्रम हमारा चल रहा है। और इसी कड़ी में जो है हमने जो ब्लड डोनेशन और ये जो आई डोनेशन, ऑर्गन डोनेशन का जो है हमारे कैंप्स जो हैं वो 15 तारीख को हुआ, 16 को आज, 17 में 37 सेक्टर में जिला नंबर 2 कर रहा है, फिर 19 और 20 को है। प्लाज्मा के लिए हम लोग जो कोविड पेशेंट ठीक हो गए हैं, सेहतमंद हो गए हैं, वो लोग अपना प्लाज्मा देकर दूसरों की जान बचाएं, ऐसे 70 लोगों को प्रेरित करके हम 70 से अधिक लोगों का प्लाज्मा डोनेट करा रहे हैं। और इसी कड़ी में जो है हमने जो है 70 ऐसे व्यक्तियों को, बुज़ुर्गों को, जिनको दूर और नज़दीक की चश्मा चाहिए था, वो हम 19 तारीख को एक कैंप लगा रहे हैं, उसमें ऐसे लोगों को हम चश्मे मुहैया कराएंगे। 20 तारीख को हम 70 लोगों को, 70 से अधिक लोगों को व्हील चेयर्स, हेयरिंग एड, अपना वॉकर्स, बसाखियाँ, वॉकिंग स्टिक्स, ये सब देने जा रहे हैं दिव्यांग लोगों को। और इसी प्रकार से आज शाम को 5:40 पे एक हम वर्चुअल कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, जिसमें मोदी जी के व्यक्तित्व पर और उनके कर्तव्य पर, कि उनका व्यक्तित्व कैसा है और उन्होंने क्या काम किया है, इस विषय पर एक कॉन्फ्रेंस होगी, जिसमें मुख्य वक्ता जो हमारे शहर के बहुत ही प्रसिद्ध इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, आर.के. साबू जी, वो इसमें वक्ता रहेंगे। और प्रिंसिपल KS Arya जो DAV college के प्रिंसिपल रहे हैं, सेनेट सिंडिकेट के मेंबर हैं, पंचनद के साथ जुड़े हुए हैं, ऐसे KS Arya जी हमारे दूसरे वक्ता रहेंगे। और हमारे राष्ट्रीय सचिव जो हैं सुनील देवधर जी, वो भी वक्ता के रूप में रहेंगे। लेकिन मुख्य रूप से आम समाज का प्रतिष्ठित व्यक्ति आज मोदी जी के बारे में क्या सोचता है, तो आज की वर्चुअल कॉन्फ्रेंस का ये विषय रहेगा। और एक हमने डिजिटल जो है प्रदर्शनी बनाई है, जो हम ऑनलाइन जो है लोगों तक पहुंचा रहे हैं कि मोदी जी के बचपन से लेके आज प्रधानमंत्री पद के 70 वर्ष की आयु तक के उनके जीवन के सारे जो है कार्यक्रम को, उनके द्वारा किए गए कामों को हम जो है वो डिजिटल प्रदर्शनी द्वारा वो जो है वो कर रहे हैं। और आज विशेष रूप से उनका जन्मदिवस था और हमारी परंपरा में, हमारी संस्कृति में है जो किसी भी शुभ कार्य पे यज्ञ किया जाता है, तो आज हमने भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में हवन का आयोजन किया है, ताकि मोदी जी इसी तरह से स्वस्थ रहें, दीर्घायु हों और इसी प्रकार से देश की सेवा करते रहें और दुनिया के लिए भी जो है, जिस प्रकार से मोदी जी आज देश के नहीं पूरी दुनिया के नेता हैं और पूरी दुनिया में भारत को एज विश्व गुरु के रूप में स्थापित करें और भारत का मान बढ़ाएं, इसी प्रभु चरणों में आज हमने ये कामना की है और इसी को लेकर आज ये यज्ञ का आयोजन किया है। ये 20 तारीख तक सारे कार्यक्रम चलेंगे।
जैसे कि सर अभी कोरोना काल चल रहा है, कोरोना काल में इतने सारे प्रोग्राम्स के बीच में आप कैसे ध्यान रख रहे हैं कोरोना?
आपने देखा होगा कि यहाँ पे जितने भी लोग बैठे हैं, एक व्यक्ति के भी मास्क जो है वो नीचे नहीं था। मास्क जो है वो सब लोग पहन रहे हैं। हम अपने हाथों को स्वच्छता की तरफ ध्यान दे रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ध्यान रख रहे हैं। और इसी प्रकार से जो है जो भी कार्यक्रम हमारे हैं उनमें हम उचित जो है सारे जो जितने भी डूज एंड डोंट्स हैं उन सब का ख्याल कर रहे हैं। और परमात्मा की दृष्टि से भारतीय जनता पार्टी ये सारे कार्यक्रम जो हैं, एक राजनीतिक पार्टी ऐसे सेवा के काम कर रही है, ये इस कारण से परमात्मा की हम पे कृपा है कि हमारे लोग अगर जरा से भी इस बीमारी से प्रभावित भी हुए हैं तो परमात्मा ने उन पर अपना आशीर्वाद रखा है और वो स्वस्थ हुए हैं। तो मैं आज कामना करता हूँ, हमारी शहर की मेयर भी हैं, हमारे सीनियर डिप्टी मेयर, हमारे कुछ कार्यकर्ता और भी जो हैं वो जल्द ही दुरुस्त होकर सेहतमंद होकर फिर से समाज सेवा का काम करेंगे।
भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री इस वक्त हमारे साथ हैं जसपाल भट्टी जी। आइए उनसे बात करते हैं मोदी जी के 70वें जन्मदिन पर वो क्या कहना चाहेंगे और किस तरह से जो संदेश है, मोदी जी का संदेश है, वो लोगों तक विस्तार पूर्वक उनके जन्मदिन के दिन लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। आइए इनसे जानते हैं कि क्या कहते हैं।
आज देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र भाई मोदी जी का 70वां जन्मदिन है और भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश के अध्यक्ष भाई अरुण सूद जी उनके नेतृत्व में आज यहाँ पर हवन यज्ञ का कार्यक्रम था और साथ में सारे चंडीगढ़ में जो बल्कि सारे देश में जो सेवा सप्ताह के रूप में कार्यक्रम हो रहे, तो उस कड़ी में आज भारतीय जनता पार्टी ने चंडीगढ़ के अंदर ढेर सारे आज के प्रोग्राम है, आज के पिछले 14 तारीख से ही चल रहे हैं और उसी कड़ी में क्यों तो एक सप्ताह के कार्यक्रम थे, लेकिन आज का दिन विशेष दिन है देश के लिए, देश की जनता के लिए। और मैं महसूस करता हूं कि मोदी जी जिस तरीके से देश का मान दुनिया में बढ़ाया, मैं कहूँ उनको परमात्मा लंबी आयु दे, स्वस्थ रखे, उनका और भी तरक्कियाँ करें, जो उनका भविष्य उज्जवल हो और देश की सेवा करते रहें। देश का नाम हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तान का नाम जिस तरीके से मोदी जी ने दुनिया के अंदर मान बढ़ाया, किसान का, जवान का, गरीब का, शोषित का, पीड़ित का, दलित का, तो ये बहुत बड़ी बात है। आज से पहले के जो प्रधानमंत्री थे तो अच्छी बात थी देश के प्रधानमंत्री हुए, पर जिस तरीके से जो लोकप्रियता के हिसाब से आज नरेंद्र भाई मोदी जी की लोकप्रियता है, मैं समझता हूँ कि किसी प्रधानमंत्री की इतनी लोकप्रियता नहीं होगी। और मोदी जी कोई भी देश की जनता से आह्वान करते हैं, देश की जनता मोदी जी को इतना प्रेम करती है, आज मेरे ख्याल से लाखों जगह यज्ञ हो रहे, हवन हो रहे, उनकी कामना की, उनकी दीर्घायु की कामना, उनकी सफलता के लिए तो देश की जनता कर रही। भारतीय जनता पार्टी के तो वो नेता हैं ही हैं, लेकिन पार्टी और पॉलिटिक्स से ऊपर उठ करके जितना साधु समाज है, जितना संत समाज है, वो सब मोदी जी को अपना आशीर्वाद दे रहे हैं। और हमने भी आज यहाँ पर प्रदेश के अध्यक्ष अभी अरुण जी आपके सामने बोल करके गए, उनके नेतृत्व में यहाँ पर हवन यज्ञ किया। और आज अभी उसमें बापू धाम सेक्टर 26 की जो मंडी है वहाँ पर शाम को अरुण जी भी और हम सब लोग जाएंगे। वहाँ आज उनका 70वां जन्मदिन है, 70 किलो का वहाँ पर हम केक काटेंगे। और सब जगह जितने जितने कार्यक्रम कम से कम 70-70 तो चली रहे। और आज जो ब्लड डोनेशन का अपना अभी 37 सेक्टर में जिला नंबर 2 की तरफ से चल रहा, उसके अंदर भी आज 70 नहीं, आज 170 कम से कम ब्लड वहाँ पर जो कार्यकर्ता यूनिट 170 यूनिट वहाँ पर डोनेट करेंगे। ऐसी उम्मीद के साथ मैं चंडीगढ़ की जनता को, भारतीय जनता पार्टी के समस्त कार्यकर्ताओं, देश की जनता को, सबको मोदी जी के जो जन्मदिन है उसकी आज सबको बधाई देता हूं और मोदी जी के उज्जवल भविष्य और स्वास्थ्य की उनकी कामना करते हैं।
जैसा कि अभी आपने सुना चंडीगढ़ के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनका क्या कहना है और नरेंद्र मोदी जी का 70वां जन्मदिन वो किस तरह मना रहे हैं, उनके अलग अलग जगहों पर कार्यकर्ता किस तरह से एक्टिव हैं, किस तरह से जनसमूह के लिए कार्य कर रहे हैं, जिस तरह से मोदी जी ने देश के लोगों के लिए अलग अलग तरह से कार्य किया, बड़े कदम उठाए इन 10 सालों में, जो इन 10 सालों में जो सरकार इनका कार्य कर रही है उसको लेकर ये लोग विस्तार पूर्वक किस तरह से काम कर रहे हैं, आने वाले टाइम में इनकी क्या रणनीति रहेगी। फिलहाल अभी जो जन्मदिन के समय आज जैसे इन्होंने हवन करवाया और कमलम में हवन के बाद ये ब्लड डोनेशन कैंप लगाएंगे और इसके बाद जो यही कार्य जो लोगों के जनहित का कार्य है वो एक हफ्ता तक ऐसे ही चलता रहेगा, जिसमें चंडीगढ़ bjp की ओर से इनके कार्यकर्ता लगातार एक के साथ एक मिलकर इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं और चंडीगढ़ और इसके आसपास के इलाकों में लोगों की सहायता करने की कोशिश कर रहे हैं। चंडीगढ़ से कैमरा पर्सन दीपक के साथ मैं राहुल तिवारी, अर्थ प्रकाश।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Prakash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।